Hello students, welcome to Winning Quest online classes. अब आप लोगों को पता है कि जो टाइम है आपके पास सिर्फ और सिर्फ वन मंथ रह गया, तो अब हमें क्या करना है, सिर्फ रिवीजन पे फोकस करना है, क्योंकि सारे पॉलिटिकल साइंस के चैप्टर में दे चुकी हूँ, नोट्स दे चुकी हूँ, चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को दे दिए। अब आपको इस तरह के पांच सैंपल पेपर प्रोवाइड करूंगी और I am sure उन्हीं पांच सैंपल में से हंड्रेड परसेंट मैं कह रही हूँ ऐसा कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में बोर्ड में नहीं होगा जो इसमें से नहीं आएंगे। तो ऐसे ही मैं कम से कम आपको सिर्फ पांच सैंपल पेपर दूंगी जिसमें हमारे सेक्शन ए, सेक्शन बी, यानी कि दो दो मार्क्स में कौन कौन से क्वेश्चन प्रिपेयर करना है, चार नंबर के लिए कौन सा क्वेश्चन प्रिपेयर करना है और सिक्स मार्क्स के लिए। तो ये फर्स्ट सैंपल पेपर मैं दे रही हूँ। सारे क्वेश्चंस आपको ढूंढने हैं, लर्न करने हैं, और अगर कोई स्पेसिफिक कोई क्वेश्चन नहीं मिलता तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि मैम ये क्वेश्चन का आंसर नहीं मिला, वो मैं आप लोगों को दे दूंगी। जिसने Winning Quest Winning Quest मैंने ग्रुप बना रखा है व्हाट्सएप पे, आप मुझे वहां पर मैसेज कर सकते हैं, वहां पर मैं आपको पी डी एफ अपलोड कर दूंगी। तो सबसे पहला काम क्या करना है आपको कि सारे जो क्वेश्चंस मैंने दिए उनके आंसर ढूंढना, और एक बात ध्यान रखना है कि जहां से भी आपने आंसर लर्न किया उसी से आप रिवाइज करो। ये नहीं कि पहले आप आपने कहीं और से क्वेश्चन लर्न कर लिया फिर आपने उसी क्वेश्चन को दूसरे बुक से लर्न कर लिया, ऐसा नहीं करना है। एक बुक स्पेसिफिक रखो कि यहीं से मुझे आंसर लर्न करना है और बार बार उसी में से आपको रिवाइज करना है। तो सबसे पहला काम क्या है, ये फर्स्ट सैंपल पेपर मैं दे रही हूँ, संडे है, बैठ के आप लोगों को क्या करना है कि सारे क्वेश्चन आंसर देखना है, कौन सा आता है ठीक है, जो नहीं आता उसको ढूंढिए, लर्न कीजिए, और नहीं मिल रहा है तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं ताकि मैं Winning Quest जो ग्रुप बना रखा है उसमें जो भी आंसर मैं अपलोड कर सकूँ वहां से आप लोग लेकर लर्न कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट सैंपल पेपर। इस तरह से आप लोग को हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले सेक्शन ए जो है टू मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं, उसमें मैंने नाइन क्वेश्चन डाले, वैसे कम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं बट मैंने नाइन क्वेश्चन यहाँ पे दिए। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, describe any two major pillar of ASEAN community. ASEAN community I hope पता होगा, मैंने पूरा चैप्टर आसियान बहुत अच्छे से पढ़ा है, नहीं पढ़ा है तो पहले सबसे पहले जाके चैप्टर का वीडियो देखिए, फिर क्वेश्चन से लर्न कीजिए, फिर आप सैंपल पेपर को सॉल्व कीजिए। सेकंड क्वेश्चन है कि हाँ, when did China end confinement. इसका मतलब क्या होता है कि चाइना, आपको पता होगा कि पहले उसने जो क्लोज डोर पॉलिसी अपना ली थी, यानी कि किसी भी देश के साथ ना वो ट्रेड करता था, लेन देन करता था, और इससे क्या हुआ उसकी इकॉनमी जो है बहुत ज्यादा पिछड़ गई। उसको बहुत जल्दी समझ में आ गया कि ये जो सिस्टम है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो कह रहा है कब उसका खत्म किया, आइसोलेशन बेसिकली कह सकते हैं, हिंदी में एकांतवास कह सकते हैं। Describe any two changes that took place after that, और जब उसने अपने इकॉनमी को ओपन किया तो उसके बाद कौन से दो चेंजेस लेकर आए वो यहाँ पे आपको समझाने हैं। नेक्स्ट है कि what purpose BRICS was established, कि ब्रिक्स को क्यों एस्टैब्लिश किया गया था उसको एक्सप्लेन करना है। तो हमने देखा था जो आसियान है, ब्रिक्स है, ठीक है, तो ये जो है आपको अच्छे से पता होना चाहिए। Describe the cultural effect of globalization, most important question, मैंने आपको तीनों ही बताए थे, कल्चरल बताए थे, तो तीनों जो इफेक्ट्स हैं वो आपको करना है, इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल, तीनों ही करना है, क्योंकि हमें नहीं पता एग्जाम में कि इनमें से कौन सा इफेक्ट पूछा जाएगा, बट तीनों में से कोई ना कोई एक इफेक्ट जरूर दो नंबर में क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट है what do mean by the multi party system. हम पढ़ चुके हैं कि मल्टी पार्टी सिस्टम क्या होता है, उसके बारे में पूरे से मेरिट्स डिमेरिट्स भी आप लोग कर लेना। नेक्स्ट है कि write about the salient feature of globalisation. Globalisation के तीन फीचर्स बताने हैं, तीन फिलहाल लर्न कर लो क्योंकि दो नंबर में क्वेश्चन आएगा। मैं हमेशा बोलती हूँ कि एक पॉइंट आप एक्स्ट्रा लर्न करके चलो, क्योंकि दो नंबर के आए तो कम से कम तीन क्वेश्चन पॉइंट्स लर्न करो, क्योंकि एग्जाम में कई बार मान लो आप पॉइंट्स भूल जाते हैं, कुछ भी होते हैं, तो आपके पास एक ऑप्शन होना चाहिए कि चलो आप वो दूसरा पॉइंट लिख दो। ज्यादा पढ़ने के कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कम पढ़ने के प्रॉब्लम आपको हो सकता है। नेक्स्ट है कि on the basis of the leftist oppose globalisation. भैया जो लेफ्ट के लोग थे उन्होंने ग्लोबलाइजेशन को क्यों अपोज किया, क्यों उसका विरोध किया, तो वो कौन से रीजन थे, ये क्वेश्चन आपको ग्लोबलाइजेशन में से या दो नंबर के क्वेश्चन आपको लर्न करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by the democratic upsurge, most important question, and how many upsurge have been described in Indian political history, कितने अपसर्जेस हो चुके हैं। अगर ये क्वेश्चन नहीं मिल रहा है, मैं बार बार बोल रही हूँ, इनमें से कोई भी क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं मिलता, आप मुझे जरूर कमेंट कीजिए, मैं आपको आंसर प्रोवाइड करूंगी। क्योंकि ये जो पांच सैंपल पेपर दे रही हूँ, हर साल मैं एग्जाम से पहले बच्चों को पांच सैंपल पेपर देती हूँ और रिकॉर्ड है कि उन्हीं में से हर एक क्वेश्चन, चाहे वो दो नंबर के हो, चाहे चार नंबर के हो, छह नंबर का, हर बार उसी में से आया है। तो इसीलिए क्वेश्चन को सीरियसली लेना है। अगर आपको आंसर मिल गए बहुत अच्छी बात, लर्न कीजिए, नहीं मिले तो आप मुझे क्वेश्चन नंबर बता दो ताकि मैं आपको आंसर प्रोवाइड कर सकूँ। नेक्स्ट है कि what is what is the literal meaning of N D A, N D A का क्या मतलब होता है, how many N D A government has been formed so far, कि अब तक भैया कितने जो एनडीए गवर्नमेंट, एनडीए की सरकारें बनी है। तो ये जो क्वेश्चन थे आपके दो दो नंबर के थे, ज्यादा नहीं लिखना आपको, दो दो पॉइंट तीन तीन पॉइंट्स के हिसाब से आपको क्वेश्चन को बनाना। नेक्स्ट सेक्शन बी जो है आपको चार चार नंबर के क्वेश्चन होंगे। तो क्वेश्चन कह रहा है कि what ground India can be considered as a prominent world power of twenty first century, कि भैया भारत को जो बोला जाता है सुपर पावर क्यों बोला जाता है, मैंने आपको नोट्स में दिए हुए हैं, वो आपको बताना है। तो वही क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा चेंज करके बताया गया है। तो आपको बेसिकली वही याद करना है कि इंडिया को सुपर पावर क्यों कहा जाता है, कम से कम आपको पांच पॉइंट्स में बताने है। नेक्स्ट है describe the lesson of national emergency, most important question. देखिए हमने क्या लेसन सीखे, इसमें कॉजेज ऑफ इमरजेंसी भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और इसके जो लेसन है वो भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देश में मैंने बताया नाइनटीन सेवेंटी फाइव से पहले कभी भी देश में इमरजेंसी लगी नहीं थी, तो देश के लिए फर्स्ट एक्सपीरियंस था। जब पहले कोई एक्सपीरियंस आते हैं तो हम बहुत कुछ सीखते हैं, समझ आए। जैसे हम लोगों ने कोरोना पहली बार देखा था लाइफ में, उससे पहले ही बहुत सारी महामारी आई थी, तो हम लोगों ने क्या सीखा, टेक्नोलॉजी को यूज करना सीखा। आज छोटे छोटे बच्चे जो है देखा स्कूल बंद नहीं हुए, अगर हम नहीं भी जा रहे तो ऑफिस बंद नहीं हुए, वर्क फ्रॉम होम का जो कल्चर है वो स्टार्ट हुआ, ठीक है, जो ऑनलाइन क्लासेस है वो स्टार्ट हुई। अब वो चीजें एक तरह से कल्चर बन चुकी है। बहुत सारे ऐसे होम स्कूलिंग आ गए, जहाँ बच्चे घर में बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं। तो हर जो प्रॉब्लम्स आती है उससे कुछ ना कुछ हम सीखते हैं। तो हमने इमरजेंसी से जो है नाइनटीन सेवेंटी फाइव में जो पहली बार लगा था उससे क्या लेसन्स लिए, वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको लर्न करने हैं।
हो सकता है नेक्स्ट जो सैंपल बना उसमें कॉजेस ऑफ, मैं पहले बताती हूँ कॉजेस ऑफ इमरजेंसी भी आपको पहले से लर्न करके रखना है। नेक्स्ट है what is the mean by non Congress. आपको पता है कि जब नाइनटीन सिक्सटी सेवन का इलेक्शन हुआ था तो जब इंदिरा गांधी फर्स्ट टाइम बिल्कुल नहीं थी प्राइम मिनिस्टर के लिए, और धीरे धीरे जो कांग्रेस के जो मेन दिग्गज नेता थे पुराने, जिसमें कि शास्त्री जी हो गए, जवाहरलाल नेहरू जी हो गए, पटेल जी, ये सारे लोग जा चुके थे। तो ऑपोजिशन को एक नई अपॉर्चुनिटी लगी, उन्हें लगा कि शायद यही एक सही मौका है, हमें भी पार्टी में रूल करने का मौका मिल सकता है। और इसलिए जितने भी नॉन मतलब कांग्रेस पार्टी थे सभी को उन्होंने बोला भाई एक साथ आ जाओ, हम सब मिल जाते हैं, हम अलग अलग लड़ते हैं, इसका जो एडवांटेज है वो किसको मिल रहा है, कांग्रेस पार्टी को मिल रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, सब एक साथ इकट्ठे होंगे, उसको नॉन कांग्रेस सिस्टम कहा गया। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना आपको फोर मार्क्स, कम से कम चार पॉइंट। अब मैंने बताया ना आपको कि इसमें आपको बेसिकली देखिए पोल साइंस के अंदर, हिस्ट्री के अंदर एक तरीका है अच्छे मार्क्स लाने का कि आप पैराग्राफ में जो है आंसर मत दो, उसको पॉइंट में आंसर दो। देखिए अगर छह नंबर का क्वेश्चन होगा, छह पॉइंट्स लिखो और छह पॉइंट्स को थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर दो, टीचर मजबूर होगी कम से कम आपको साढ़े पांच नंबर देने के लिए, अगर अच्छे पॉइंट्स आपने लिखे होंगे तो। लेकिन जब पैराग्राफ में लिखते हो टीचर को अच्छा भी लगता है, टीचर चार में से आपको सॉरी छह में से आपको चार नंबर दे देगा, चार में से आपको तीन नंबर दे देगा। तो पॉइंट्स में जब आप लिखते हो तो टीचर को देखते छह पॉइंट्स है, ठीक है छह नंबर मिल गया तो सारे करेक्ट है। तो इसीलिए प्रेफरेंस हमेशा ये रखना कि पैराग्राफ में लर्न नहीं करना, पॉइंट्स में आंसर लर्न करना है। और पॉइंट्स भी याद रखना, टीचर को बेवकूफ बनाने की कोशिश मत करना, अच्छे पॉइंट्स लिखना, लॉजिकल पॉइंट्स लिखना, पॉइंट्स को थोड़ा एक्सप्लेन भी करना है। कई बार बच्चे क्या होता है, टीचर को बेवकूफ बनाने के लिए एक ही पॉइंट्स को चार तरीके से लिख देते हैं, ऐसा नहीं होता। जो एग्जामिनर है वो भाई आपसे बहुत इंटेलिजेंट है, इस चीज को मानकर हमेशा आप पढ़ाई किया करो। नेक्स्ट है सेक्शन सी, जो बेसिकली सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आता है। कह रहा है countries in South Asia mistrust each other. देखा साउथ एशिया रीजन जो है इसलिए सक्सेस भी नहीं हो पाया, हमने देखा था सार्क। कह रहा this prevent the region you from uniting and exerting influence international forum. Give any two example to support this statement, suggest measure to strengthen South Asia. ये जो साउथ एशियन देश हैं जो अपने एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं करते, जिसके कारण वो एक इंटरनेशनल जो फोरम है वो बनाने में इतने सक्सेस नहीं पाए। तो आपको एग्जाम्पल देके सपोर्ट करना है और बताना है कि भैया कैसे साउथ एशिया में जो लोग हैं उसको और ज़्यादा मजबूत किया जा सकता है। तो मैंने बताया साउथ एशिया में इंडिया और जो पाकिस्तान है उसका रिलेशनशिप जो है इसे एक बहुत बड़ा रीज़न है जो हमेशा एक दूसरे को शक की नज़रों से देखते हैं। जब भारत ने भी देखा ना साफ्टा बनाने की कोशिश की, जिस तरह से यूरोपियन देश है बिना किसी ट्रेड बैरियर के वापस में ट्रेड कर रहे हैं, लेन देन कर रहे हैं, तो भारत भी इस तरह की चीज़ें बनाना चाहता था। लेकिन पाकिस्तान ने बोला कि नहीं, भारत क्योंकि सबसे बड़ा देश है, सबसे ज़्यादा पावरफुल देश है साउथ एशियन नेशन में, तो इसमें लोगों को लगा कि शायद भारत जो हमारे इकोनॉमी इन्वेड कर देगा, हमारी चीज़ों को, रिसोर्स को अपने बेनिफिट के लिए यूज़ करेगा, और जिससे कि उन लोगों को भी फायदा नहीं हो पाया जो उनको हो सकता था। तो ये आपको बताना है कि एग्जाम्पल देके किस तरह सबसे पहले तो साफ्टा जो फेल हुआ सबसे बड़ा रीजन है, और एक एग्जाम्पल देना और साथ ही साथ बताना है कि कैसे, देखो ये प्रॉब्लम तो समझ में आ गया, अब जो कैसे ठीक किया जा सकता है, ये चीजें आपको बताना। नेक्स्ट है how can be considered as a new centre of power twenty first century. जो न्यू सेंटर ऑफ पावर है वो किस बेसिस पे बन रहे हैं। हम कह रहे हैं कि जो इंडिया है वो और यहाँ पे जो न्यू सेंटर्स ऑफ पावर में जो आपके आसियान्स हैं, ब्रिक्स हैं, यूरोपियन यूनियन है, उनको एलिब्रेट करना है कि न्यू सेंटर्स ऑफ पावर जो वो किस तरह से बन सकते हैं। नेक्स्ट है what are the major changes in Indian politics after two thousand fourteen. देखिए दो हज़ार चौदह के बाद जो है क्या क्या चेंजेस आए। सबसे बड़ा चेंजेस आया कि मेजोरिटी की गवर्नमेंट आने स्टार्ट हुई। हमने देखा नाइनटीन एटी नाइन के बाद सेंटर में बेसिकली जो है वहाँ पे कॉलिजन गवर्नमेंट का दौर स्टार्ट हो गया था। सेंटर के अंदर आपने देखा मिली जुली सरकार थी, किसी भी पार्टी को क्लियर मेजोरिटी नहीं मिल रही थी और जिसके कारण देखा आपने छः छः महीने पर देश में इलेक्शन हो रहे थे। बट दो हज़ार चौदह के बाद जो राजनीति है, पॉलिटिक्स है, बहुत चेंजेस आए हैं। तो वो कौन कौन से चेंजेस आए हैं वो आपको बताना है, ठीक है। नेक्स्ट है कि लोक प्रकाश, जो लोकनायक प्रकाश थे, ठीक है, लोकनायक जयप्रकाश नारायण जिसको हम जे पी भी बोलते थे, लोकनायक बोलते थे, उनको बताना है कि तीन मेजर कंट्रीब्यूशन देना है कि देश में उनका क्या कंट्रीब्यूशन है। दो तीन चीजें तो मैं आपको वैसे ही बताई थी। पहला मैंने बताया जो क्विट इंडिया मूवमेंट जब चला था, क्योंकि आपको पता है जो नेहरू जी थे, गांधी जी थे, बहुत पॉपुलर नेता थे उस टाइम पे। तो अंग्रेजों ने क्या करा, जैसे ही उन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट को लॉन्च किया, सबसे पहले उन्होंने क्या करा, गांधी जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, नेहरू जी, सभी को सीनियर मोस्ट नेताओं को जेल में डाल दिया। तो लीडरशिप निभाने की जिम्मेवारी किनके कंधों पे है, जे पी के कंधों पे आ गई। दूसरा आपने देखा कि जब देश की डेमोक्रेसी खतरे में आई और इंदिरा गांधी जिस तरह से अपना पावर को मिसयूज कर रही थी, तो जे पी जिन्होंने बेसिकली पॉलिटिक्स को छोड़ दिया था, दोबारा से स्टूडेंट्स के कहने पे वो पॉलिटिक्स में जुड़े और दिल्ली में रामलीला मैदान में सबसे बड़ा उन्होंने रैली निकाली थी इंदिरा गांधी के अगेंस्ट, जिस तरह से इंदिरा गांधी ने जो इमोरल सरकार बनी है, अपने पावर को मिसयूज किया है उन्होंने। तो ये सारे उनको कॉन्ट्रीब्यूशन बताने कि जे पी के क्या क्या कॉन्ट्रीब्यूशन देश के लिए थे। तो यहाँ पे section A, section B, section C. Section A में दो मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, बी में चार नंबर के क्वेश्चन और सेक्शन सी में छह मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। ये सैम्पल पेपर आज आप लोग सभी के लिए होमवर्क है, सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, लर्न करना है। जो नहीं मिले मुझे कमेंट करके बताना है, मैं उसके आंसर प्रोवाइड करूंगी। और इस तरह के चार सैम्पल पेपर और आएंगे। आपने अगर पांच सैम्पल पेपर अच्छे से कर लिए, मेरी गारंटीड है कि अगर आपके पचानवे से अबव नहीं आए तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हो कि मैम आपने जो पढ़ाया था नहीं आएंगे, इतनी श्योर हूँ मैं। इसीलिए अब आप सैम्पल पेपर को सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। बाकी फिर भी किसी चैप्टर में, किसी टॉपिक में आपको कंफ्यूजन हो, प्रॉब्लम हो, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं।